नेक्स्ट यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज का वीडियो devanand की टॉप टेन बेस्ट मूवी पर आधारित है, तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, devanand उन फिल्मकारों में शामिल हैं जिन्होंने सिनेमा को अपनी फिल्मों से समृद्ध बनाया। आइडियाज़ के लिए हमेशा ओपन रहने वाले devanand ने कहानियों और किरदारों के साथ खूब एक्सपेरिमेंट किया। कुछ सफल रहे, कुछ नहीं, मगर उन्हें सिनेमा में अपने व्यक्तित्व के अलावा फिल्म क्राफ्ट को एक नया नज़रिया देने के लिए भी याद किया जाता है। दोस्तों, भारतीय सिनेमा की उम्र 110 साल है, जिसमें वे 60 साल devanand के हैं। 40 के दशक में जब भारतीय फिल्म इंडस्ट्री अपने पैरों पर खड़े होकर दौड़ने की तैयारी कर रही थी, तब इसे ज्वाइन करने पहुंचे devanand। उस समय उनकी उम्र करीब 23 साल होगी। 1946 में हम एक हैं से उन्होंने फिल्मी करियर शुरुआत किया, जो अगले छः दशकों तक चला। इस दौरान devanand एक सिनेमाई आइकन बने और हिंदी सिनेमा को कुछ ऐसी फिल्में मिली जो आज भी जहन में समाई हुई हैं। दोस्तों, हॉलीवुड एक्टर ग्रेगरी पैक से समकक्ष समझे जाने वाले devanand ने अभिनय के साथ फिल्म निर्माण और निर्देशन भी किया। उन्होंने लगभग 35 फिल्मों का निर्माण किया था, जिनमें से 18 बॉक्स ऑफिस पर सफल रहीं। 13 फिल्मों की कहानी उन्होंने खुद लिखी थी। अपनी फिल्मों के साथ रियल लाइफ के तमाम किस्से और कहानियां साथ लेकर चलने वाले devanand की कुछ ऐसी फिल्में जो आज भी सिनेमाई उत्कृष्टता की मिसाल हैं। आइए जानते हैं इनकी टॉप 10 फिल्मों के बारे में। नंबर 1, बाजी, 1951। बाजी सिर्फ हिंदी सिनेमा या devanand के करियर की माइलस्टोन फिल्म नहीं है, बल्कि यह वो फिल्म है जिसके साथ भारतीय सिनेमा को जीनियस डायरेक्टर मिला। बाजी गुरुदत्त की डेब्यू फिल्म है। devanand के प्रोडक्शन हाउस नवकेतन की दूसरी और गुरुदत्त की पहली फिल्म उस वादे का नतीजा है जो devanand ने संघर्षरत गुरुदत्त से किया था। यह क्राइम नॉयर फिल्म है। devanand ने फिल्म में जुआरी की भूमिका निभाई थी। इस फिल्म की शूटिंग का भार गुरुदत्त के कंधों पर था और उन्होंने इस फिल्म के साथ पूरा इंसाफ भी किया।
फिल्म में Kalpana Kartik female lead role में थीं, जो आगे चलकर देवानंद की पत्नी बनी। गीता बाली, रूपा वर्मन और के एन सिंह प्रमुख किरदारों में से थे। इस फिल्म का गाना है अपना दिल तो आवारा आज भी लोगों की जुबान पर है। नंबर दो, टैक्सी ड्राइवर, सन उन्नीस सौ चौवन। यह फिल्म देवानंद की होम प्रोडक्शन फिल्म है, जिसका निर्देशन उनके भाई चेतन आनंद ने किया था। कहानी उमा आनंद यानी विजय आनंद की पत्नी और विजय आनंद ने लिखी थी। कल्पना कार्तिक और Sheila Ramani female lead role में थीं। जॉनी वॉकर ने सहयोगी भूमिका निभाई थी। टैक्सी ड्राइवर म्यूजिक भी सफल रहा। यह फिल्म 26 सितंबर को Tata Play classic cinemas channel 318 पर शाम पाँच बजे से देखी जा सकती है। तीसरी फिल्म का नाम है सीआईडी, जो सन 1956 में प्रदर्शित हुई। देवानंद की अन्य फिल्मों की तरह ही एक और कल्ट क्लासिक सीआईडी उस जमाने की एक सस्पेंस थ्रिलर फिल्म कही जाती है। इसमें देवानंद एक पुलिस इंस्पेक्टर का किरदार निभाते दिखते हैं, जो इस गुत्थी को सुलझाने में लगा है। देवानंद के साथ इस फिल्म में शकीला, वहीदा रहमान, जॉनी वॉकर और के एन सिंह ने अहम भूमिका निभाई थी। यह फिल्म 26 सितंबर को Tata Play classic cinemas channel 318 पर दो बजे से देखी जा सकती है। इस फिल्म का निर्देशन राज खोसला ने किया था और गुरुदत्त प्रोड्यूसर थे। देव आनंद की अन्य फिल्मों की तरह ही इस मूवी के गाने भी काफ़ी हिट रहे। कहीं पे निगाहें कहीं पे निशाना, यह बम्बई मेरी जान, लेके पहला पहला प्यार इस फिल्म के कुछ यादगार गाने हैं। नंबर चार, काला पानी। सन उन्नीस सौ अट्ठावन में प्रदर्शित यह फिल्म काला पानी देवानंद के करियर की बेहतरीन फिल्मों में से एक रही है। इस मूवी में उनका परफॉर्मेंस भी तारीफ हुई थी। इसमें वो एक गुस्सैल बेटे का किरदार निभाते हैं, जो अपने निर्दोष पिता को किसी भी तरह से जेल से बाहर निकालना चाहता है। बता दें कि काला पानी 1955 में आई बंगाली फिल्म साबर उपारे की रीमेक है, जो एक नॉवेल बियॉन्ड दिस प्लेस पर आधारित है। हम दोनों 1961 मैं जिंदगी का साथ निभाता चला गया। यह गाना आज की जनरेशन भी उतने ही शौक से सुनती है और अपने आप को इस गाने से जोड़ती है।
जितना बेहतरीन ये गाना है, उतनी ही अच्छी देवानंद की फिल्म हम दोनों है। देवानंद के प्रोडक्शन हाउस नवकेतन फिल्म्स के अंडर बनी ये फिल्म दो जुड़वा सैनिकों की कहानी है। जब सरहद की लड़ाई में दोनों में से एक की मौत हो जाती है, दूसरा व्यक्ति परिवार को इस बारे में बताने जाता है, फिर यहीं से शुरू होती है उलझने। उस दौर में इस तरह की कहानी पेश करना काफ़ी नया और अनोखा था। तेरे घर के सामने उन्नीस सौ तिरसठ यह फिल्म एक रोमांटिक कॉमेडी थी जिसका निर्देशन देवानंद के भाई विजय आनंद ने किया था। इस फिल्म में देवानंद एक आर्किटेक्ट के रोल में नजर आए। इस मूवी का गाना दिल का भंवरे करे पुकार काफ़ी लोकप्रिय रहा है। बता दें कि इस गाने को कुतुब मीनार के अंदरूनी हिस्सों में बहुत खूबसूरत तरीके से शुरू किया गया था। गाइड उन्नीस सौ पैंसठ यह देवानंद के पूरे करियर की सबसे प्रेरणादायक फिल्मों में से एक रही है। यह कहानी है एक विवाहित महिला की जो डांस के प्रति अपने जुनून को आगे बढ़ाना चाहती है। वहीं इस में उसकी मदद करता है एक गाइड। हालांकि जब वो अपने करियर में सफलता की सीढ़ी चढ़ने लगती है तो उनकी ज़िंदगी बदलने लगती है। आर के नारायण के नॉवल पर लिखी यह film best feature film category में ऑस्कर अवार्ड तक पहुंची थी। फिल्म में देवानंद के साथ वहीदा रहमान मुख्य भूमिका में नजर आई थी। फिल्म का संगीत बेहद ही लोकप्रिय रहा। ज्वेल थीफ उन्नीस सौ सड़सठ देवानंद की यादगार फिल्मों में से एक नाम ज्वेल थीफ का भी आता है। कैसे एक युवक को हमेशा गहनों का चोर समझ लिया जाता है जो बिल्कुल उसके जैसा दिखता है। खुद को इस स्थिति से बाहर निकालने और सभी झूठे संदेहों पर से पर्दा उठाने के लिए और असली चोर को पकड़ने के लिए वह पुलिस से हाथ मिला लेता है। देवानंद के साथ अशोक कुमार, वैजयंती माला और तनुजा ने अहम किरदार निभाए हैं। फिल्म के गाने आज भी पसंद किए जाते हैं। होठों पे ऐसी बात एक बेहतरीन डांस सॉन्ग है और वक्त के साथ साथ इसे कई बार रीमिक्स भी किया गया है। उन्नीस सौ छियानवे में देवानंद इसका sequel return of jewel thief लेकर आए, मगर यह फिल्म तो करिश्मा दोहरा ना सकी। जॉनी मेरा नाम 1970। जॉनी मेरा नाम बेहतरीन थ्रिलर फिल्म है जिसका निर्देशन विजय आनंद ने किया था। फिल्म का लेखन विजय ने के ए नारायण के साथ किया। इस फिल्म में हेमा मालिनी, प्राण, जीवन और प्रेमनाथ ने अहम किरदार निभाए थे। फिल्म के सभी गाने सफल रहे थे और आज भी खूब सुने जाते हैं।
हरे रामा हरे कृष्णा सन उन्नीस सौ इकहत्तर। devanand न सिर्फ एक अच्छे अभिनेता थे बल्कि एक अच्छे निर्देशक भी साबित हुए। इस बात का सबूत है फिल्म हरे रामा हरे कृष्णा। यह फिल्म devanand की बतौर निर्देशक पहली फिल्म थी। एक भाई अपनी खोई हुई बहन की तलाश में किन किन परिस्थितियों से गुजरता है, कुछ इसी विषय में है यह फिल्म। उस दौर की यह काफ़ी मॉडर्न विषय पर बनी फिल्म थी, क्योंकि इसमें हिप्पी संस्कृति की झलकियां देखने को मिली थीं। इस फिल्म में जीनत अमान और मुमताज मुख्य भूमिकाओं में थे। इस फिल्म का गाना दम मारो दम आज भी पार्टीज की शान है। दोस्तों, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट के माध्यम से अवश्य बताएं। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो पसंद आया है तो उसे लाइक अवश्य करें। जय हिंद, वंदे मातरम।